रख्मान रहीम, अस्सलाम अलीकुम डियर स्टूडेंट, वेलकम टू मैठीट गेन चैनल, स्टूडेंट ये वीडियो इंतहाई इंपोर्डट है, नाइथ की रिजल्ट के हवाले से बात करूंगा, जो के ग्रेडिक सिस्टम में आ रहा है, लेकिन ये ग्रेडिक सिस्टम होत अपने वीडिक सिस्टम का तो फाइदा ही है, लेकिन वो लोग जिनको नहीं पता, उनको समझाया गया ग्रेडिक सिस्टम का ग्रेडिक सिस्टम होता है, फिर फाइनली ये डिसाइड गया, कि यह जो है, नाइथ, टैन्थ, फरस्ट एर, सेकंड येर, इन सब का रेजल्ट ग्रेडिक सिस्टम में आएगा, लेकिन अभी नहीं, अभी तो आपका फेस वन होगा, फिर फेस टू होगा, फिर फेस त्री होगा, तीन फेस में इसको ड अभी ग्रेडिक सिस्टम में आएगा, तो अब ग्रेडिक सिस्टम में तो आएगा, लेकिन स्टूडंट को पता ही नहीं है, कि यार ग्रेडिक सिस्टम होता क्या है, तो अब इस वीडियो में डिटेल से आपको बताऊंगा वीडियो को जरूर लाइक कर दीजेगा क्योंकि बड़ी स्ट्रगल होती है इस तरह की स्टड़ी करके आपको मैसेज करना और मैथ विबियन को सब्सक्राइब पर ले पहली बात तो यह कि ऐसा होता था कि जो हम पहले 9th और 10th के स्टूड़न या और भी बहुत स्ट्रगल करते हैं स्टूडन कुछ लोग रटा लगाते हैं कुछ इंडारेजन होते हैं वो रटा नहीं लगाते हैं वो खुद ही याद कर लेते हैं और एक्जैम बेने के बाद किसी के 90 प्लस मार्क्स आते हैं फरस करे 95 आगे किसी के आ जाते हैं विचारे के 60 और किसी के आते हैं 50 तो जिसके आते हैं 50 वो बड़ा फरस्ट्रेट और तेमा यूस होता है नहीं चीज़ों को खतम करने के लिए ना ग्रेडिंग सिस्टम के लाँच किया जा रहा है। अब किसी का ऑपने भाई का, बहन का, दोस्त का, कजन का, किसी का भी result card check किया होगा, वहाँ पे marks की detail दी होती है, और उसके साथ ही लिखा होता है, obtain marks और total marks के दो कालब, लेकिन इस बार आपके result card में ये बताया जा रहा है कि जो grading system में अगर result आ जाएगा तो उसमें दो additional वहाँ पे column बना दिया जाएगे जिसमें लिखा जाएगा एक तो लिखा जाएगा percentile और एक होगा relative score एक percentile score होगा, एक relative score होगा, अब grading system का फाइदा क्या है अब एक छोटी सी example देने लगा हो गोर्श सुनिए, अब देखें first कर लें, एक subject है उर्दू का ले लें तो उसके total marks है 75 अब हमारे यहाँ पे एक रवायत ये थी के 75 जो लेगा या 74 लेगा उस पे A grade होता था ठीक है, तो हर student के इतने marks नहीं आते थे, किसी के 50 आते थे किसी के कितने आते थे, तो उनको उनके रहास से percentage की पॉंड़स दी जाती थी लेकिन अब grading system में ये होगा कि 75 total marks है ठीक है अब देखा ये जाएगा कि उस subject में highest marks, यानि कि पूरे board में, उस subject में highest marks कितने आई फर्स करें, आपके आगे एक board में student है 9th का, और उसने highest marks लिए paper में, पूरे board में, वो 70 लिए अब आपकी जो maximum marks है ना उस subject में 70 consider किया जाएगे और वो 70 marks ही आपके daughter marks होगी ठीक है, अब आपका result कैसे calculate किया जाएगा देखें, फर्स कर लें आप फर्स कर लें, मैंने उर्दु का exam दिया तो मेरे marks आए जब उसमें 60 जो मैंने marks obtain किये, वो आए 60 अब maximum किसी बच्चे ने लिए है, वो है 70 यह अपने जहन में रखना है आपनी अब मैंने जो लिए 60 marks अब क्या होगा, 60s को 100 से multiply कर दिया जाएगा मेरा career निकालने के लिए 60 marks जो होगे, उसको 100 से multiply कर दिया जाएगा और उसको divide किया जाएगा, तक्सीम किया जाएगा maximum marks obtained by the student in that subject वो क्या है, यानि कि जो सबसे हाइस marks लिए हैं किसी भी student ने उस subject में वो लिए है 70 अब वो 60 जरब 100, तक्सीम 70, 60 multiply by 100 and divided by 70, जब इस तरह से result आपका निकाला जाएगा अब इस तरह से मेरा जो है वो grade जो है वो improve हो जाएगा 60 multiply by 100 divided by 70 अब grading system जो है वो कौन सा launch किया है, उनकी तर्तीब क्या है, वो मैं बदाता हूँ आपको जो student 90 से 100 marks लेगा उसको A plus grade में रखा जाएगा और जो 87 से 89 marks लेगा वो A grade में आएगा इसके बाद 82 से 86 marks वाले student को B plus grade दिया जाएगा उसके बाद 75 से 81 वाले student होगा वो B grade में उसको place किया जाएगा 70 से 76 जो है वो C plus grade consider किया जाएगा और 60 से 69 जो है वो C grade होगा उसके बाद 50 से 59 जो है वो D plus grade होगा और 40 से 49 जो है वो D grade होगा यह सारे marks percentage में जो percent marks देगा वो D grade में आएगा अब 30 से 39 इसके दरम्यान में जो percent जिसके इस percent में marks आएगे वो E grade में होगा और जिस student के 33% से यानि के 33% से below marks होगे उसको F grade दिया जाएगा और वो दुबारा exam दे सकता है इस तरह से तरतीब की है तो इसको फिलहाल phase one में ninth class को किया गया है अब देखें जब 11th class आएगी उसका भी अभी sure नहीं हो सकता है उसका भी आए लेकिन यह phase one 2019 में implement कर दिया गया है तो इसको check कर लें समझ लें अपने आपको आप असानी से निकाल सकते हैं